Hello, this is Akhil Roy, welcome to this amazing channel NCERT Wallah। और आज मैं फिर से आ गया हूं आप लोगों के साथ determinants का आखिरी lecture पढ़ने के लिए। तो कैसे हैं बच्चे लोग? एकदम बढ़िया। सभी बच्चे लोगों का मेरा प्यार भरा नमस्कार और जय हिंद दोस्तों। आज मैं आप लोगों को determinants का आखिरी lecture, भाई जरूरी है, है ना। सिस्टम ऑफ लीनियर equations तो हम लोगों ने पढ़ ही लिया था। आज मैं कुछ और लेवल पर जाकर इन क्वेश्चंस को आप लोगों के साथ डील करूंगा, जहां पर ऐसे कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि बहुत रेयरली पूछे जाते हैं, लेकिन अगर पूछ लिए जाते हैं तो भाई 100 में से 50 बच्चे कहते हैं कि सर ये प्रीवियस ईयर पेपर में तो आया नहीं था तो इस बार भी नहीं आएगा, और उनकी हो जाती है विकेट आउट। तो वो विकेट आउट होने से बचने के लिए हम लोग ये वाला सेक्शन भी एक बार जरूर पढ़ेंगे कि अगर पेपर में आ गया तो क्या करेंगे सर, करके आएंगे, क्योंकि हम करके गए थे भाई, हम करके आएंगे, है ना। तो इसी के लिए बहुत आराम से, शांति मन से आप लोगों को समझना है, सीखना है। और जैसा कि मैंने बताया कि मैट्रिसेस के कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जो हम लोगों को बार-बार इस्तेमाल हो रहे हैं, तो क्या करें, साथ साथ चलिए। जब आप कंपाइल करोगे ना मैट्रिसेस एंड determinants को, तो अब आपको ऐसा लगेगा कि अरे वाह मजा आ गया भाई, सारी चीजें अब एकदम क्लियर हो गई हैं। ऐसा स्टार्टिंग स्टेज में लगता है भाई, जब आप पहली बार किसी रास्ते से गुजरते हो तो आपको लगेगा कि हाँ ये नहीं समझ में आया, वो कौन सा खट लिया था वो नहीं समझ में आया। लेकिन जब आप उस चीज को यूज टू हो जाते हैं तो सब कुछ एकदम दिव्य दृष्टि मिल जाती है भाई, मिलती है ना, है ना। तो मेहनत करना है, मेहनत से नहीं भागना है, लेकिन अगर आप यकीन रखते हैं कि हाँ सर कुछ बता रहे हैं और अगर हम सर के हिसाब से चलेंगे तो डेफिनेटली सर ने गारंटी लिया कि समझ में आएगा, तो उस चीज पर भरोसा रखना है। रखेंगे दोस्त, बिल्कुल रखेंगे सर, हम आपके साथ हैं, हैं जी, मैं भी आपके साथ हूं, मैं तो हमेशा आपके साथ हूं यार, हमेशा आपके साथ हूं। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं applications of matrix and equations की बात करेंगे कि किस तरीके से मैट्रिक्स equations का इस्तेमाल किया जाता है अलग-अलग तरीके के वर्ड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। लेकिन उससे पहले हम लोग कुछ सर्टेन कंडीशंस को भी समझ लेंगे जो कि सिस्टम ऑफ लीनियर equations के अंदर आता है। करें फिर, बिल्कुल टाइम नहीं है, बिल्कुल टाइम नहीं है, तो भाई चलते हैं, बिल्कुल चलते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा जो कि हम लोगों ने पहले भी डिस्कस कर लिया था कि सर जब हमें किसी सिस्टम ऑफ लीनियर equation को सॉल्व करना होता है तो उसके अंदर हमारे पास तीन सिचुएशंस बनती हैं। जैसे कि अगर हम लोग बात करें स्पेसिफिकली दो सिचुएशन बनती है, that is consistent system of linear equation and inconsistent system of linear equation. Consistent के केस में हम लोगों ने दो मेजर पार्ट्स पढ़े थे, जिसमें आता है हमारे पास unique solution and infinite many solutions. एक होता है हमारे पास ट्रिवियल solution जिसमें x की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू जीरो एंड z की वैल्यू जीरो भी होती है। और एक inconsistent के अंदर हमारे पास सिर्फ एक ही कंडीशन आती है, that is no solution, because inconsistent का मतलब ये होता है कि that system of equation does not have any solution, so that is why we say it is no solution condition. ठीक है, तो अब कंडीशंस तो पहले भी लिखी हुई थी, तो एक बार फिर से गो थ्रू कर लेते हैं। भाई हमने कहा था कि अगर हमारे पास डेटर्मिनेंट ए की वैल्यू जो है वो नॉन जीरो आ जाए, यानी एक नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स का हम लोग जब डेटर्मिनेंट निकालते हैं तो इस कंडीशन में हम लोग कहते हैं कि सर सिस्टम जो है वो consistent है। क्या है? सिस्टम जो है consistent है। अब इसी consistent के साथ साथ आपको बोला जाता है कि सर यूनिक solution है। यूनिक solution यानी कि x की पर्टिकुलर एक वैल्यू होगी, y की पर्टिकुलर एक वैल्यू होगी और z की पर्टिकुलर एक वैल्यू होगी, यानी एक से ज्यादा solution नहीं होंगे। तीनों इक्वेशन सिर्फ उसी वैल्यू से सेटिस्फाई करेगा और किसी वैल्यू से सेटिस्फाई नहीं करेगा। इसे और अच्छे से अगर आप समझे तो तीन प्लेनर equations, प्लेनर equations यानी इक्वेशन ऑफ प्लेन, जब आप थ्री डायमेंशन ज्योमेट्री में जाएंगे तब आपको समझ में आएगा कि ये जो equations के साथ हम लोग डील कर रहे हैं, अब ये लाइन की इक्वेशन नहीं है, ये थ्री डायमेंशन के अंदर प्लेन को रिप्रेजेंट करने वाली equations होती हैं। तो ये तीनों प्लेन जो है वो एक साथ एक पर्टिकुलर पॉइंट पे इंटरसेक्शन करते हैं, that is called unique solution. And then उसके बाद हमारे पास आता है अगला कंडीशन जिसमें हम लोग कहते हैं कि सर determinant ए की वैल्यू जीरो हो जाती है। सर जीरो तो इसमें भी लिखा हुआ है, तो फर्क क्या होता है? फर्क ये होता है कि एडजॉइंट ए और बी का जो प्रोडक्ट है वो जीरो मैट्रिक्स है या नहीं है। एडजॉइंट ए और बी मैट्रिक्स का जो प्रोडक्ट है वो जीरो है या नहीं है। <clears throat> तो अगर जीरो है तो हम लोग बोलेंगे सर ये सिस्टम consistent है, लेकिन इसके इन्फिनाइट मेनी सॉल्यूशंस होंगे, यानी तीनों प्लेन्स जो है वो क्या हो रहे हैं बेटा, वो किसी एक पर्टिकुलर लाइन से पास कर रहे हैं, एक लाइन पर तीनों प्लेन्स एक साथ इंटरसेक्ट कर रहे हैं। अगर आप उसका डायग्राम बनाना चाहें तो कुछ इस तरीके से बनेगा, तीनों प्लेन्स ऐसे करके इंटरसेक्ट कर रहे होंगे। अच्छा, ये हमारे दो प्लेन्स हो गए और तीसरा प्लेन जो है इस तरीके से आपका बन रहा होगा, ये सेम इस लाइन पर इंटरसेक्शन कर रहे होंगे इस तरीके से। और ये फिगर आप लोगों को कुछ ऐसा कॉम्प्लिकेटेड सा फिगर देखने को मिलेगा कि three planes are intersection on the same line. So it will have कितने कॉमन पॉइंट्स होंगे सर इनके इंटरसेक्शन पॉइंट, सर ये भी होगा, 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 ये भी होगा। So there will be infinite number of points जो कि इनके इंटरसेक्शन पॉइंट्स होंगे। So this is called infinite number of solution. So ये सब हम लोग थ्री डायमेंशन ज्योमेट्री के अंदर थोड़ा ज्यादा डिटेल में देखेंगे। अभी के लिए हम कहेंगे सर इन्फिनाइट मेनी सॉल्यूशंस की कंडीशन क्या है कि सबसे पहले तो हमारे पास जो determinant होना चाहिए वो जीरो होना चाहिए, that is it should be a singular matrix. And then उसके साथ हमारे पास जो एडजॉइंट ए निकलता है उसका बी के साथ प्रोडक्ट करने पर जीरो मैट्रिक्स के बराबर आना चाहिए। एंड सिमिलरली अगर ये जीरो मैट्रिक्स के बराबर नहीं आता है तो we say it that the system of linear equation is inconsistent. And together with inconsistent के साथ हम बोलेंगे कि no solution, there will be no solution, यानी तीनों प्लेन्स जो है वो कभी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। सो इन दैट कंडीशन हमारे पास ये तीन कंडीशंस हमें मिलती हैं, है ना। तो ये याद भी रखना है और साथ-साथ इनको यूज करना भी सीखना है। तो भाई हमने, अ, जैसा कि मैं आप लोगों से बोलूं, मानोगे आप लोग कि सर इससे पिछले वाले lecture में हम लोगों ने system of linear equation solve किया था और ऐसे सिस्टम्स को सॉल्व किया था जो कि यूनिक solution दे रहे थे, है ना, किए थे। डीपीपी के अंदर भी कुछ क्वेश्चंस मैंने दिए, और साथ में क्लास के अंदर भी मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया कि क्या system of linear equation के यूनिक सॉल्यूशंस के कंडीशंस को कैसे सॉल्व करने वाले हैं। तो आज हमारा प्राइम फोकस रहेगा कहां पर कि सर या तो इन्फिनाइट सॉल्यूशंस का एक क्वेश्चन बता दिया जाए और एक साथ साथ नो solution का एक कंडीशन बता दिया जाए, सो that हमारा जो एक डाउट है, यहां से सवाल बहुत ही रेयरली पूछे जाते हैं, लेकिन अगर पूछ लिया जाए तो you are able to solve that problem on that spot. Done, एकदम डन सर, पूरी एनर्जी के साथ बताइए अब क्वेश्चंस कैसा होता है। तो इसके अंदर मैं एक क्वेश्चन आप लोगों के सामने लेकर आ रहा हूं जिसमें ये बोल रहा है कि सर सॉल्व करिए, ये तीनों equations आप लोगों के सामने यहां पर लिखी हुई हैं। तो इन तीनों equations को देखकर आप लोग क्या कह सकते हो? आप कह सकते हो कि सर हम लोगों को सबसे पहले बनाना होगा ए मैट्रिक्स। ए मैट्रिक्स क्या हो जाएगा? ए मैट्रिक्स हो जाएगा वन टू वन हो जाएगा। जी सर। ये क्या हो जाएगा? थ्री वन माइनस वन हो जाएगा। Okay sir, three one minus one हो जाएगा। Next minus two one two हो जाएगा, माइनस टू वन टू हो जाएगा और ये हो गया ए मैट्रिक्स। तो हमारे पास बी मैट्रिक्स कितना हो जाएगा सर? बी मैट्रिक्स हो जाएगा ये साइड वाले नंबर्स that is eight ten और माइनस टू। जी सर, एट टेन और माइनस टू हो गया। और एक्स मैट्रिक्स क्या हो जाएगा? एक्स मैट्रिक्स हो जाएगा हमारे पास एक्स वाई और जेड हो जाएगा। जी सर, कोई परेशानी नहीं, एकदम चकाचक बात समझ में आती है। अब हमें क्या करना है सर? हमें यह पता करना है कि इस सिस्टम का solution है या नहीं है, है तो कितने है, यूनिक है या फिर इन्फिनाइट है, और नहीं है तो क्यों नहीं है। तो उसके लिए हम लोग किसको बुलाते हैं? हम लोग बुलाते हैं डिटर्मिनेंट ए को। तो डिटर्मिनेंट ए को बुलाया जाए सर, डिटर्मिनेंट ए अगर मैं बुलाऊंगा तो यहां पर इसका डिटर्मिनेंट निकाल दीजिए। तो अब डायरेक्टली आप लोगों को निकालना आ गया होगा कि सर टू वन जा टू प्लस वन थ्री हो जाएगा। ओके सर, थ्री टू जा six minus two, six minus two sir four हो जाता है और four into minus two minus के एट हो जाएगा। जी सर। नेक्स्ट थ्री वन जा थ्री प्लस टू पांच हो जाएगा और ये पांच हो जाएगा। तो सर हमारे पास देखिए आंसर क्या आ गया, जीरो आ गया। अरे वाह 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 वाह, जीरो आ गया। सर डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू जीरो आने का मतलब तो ये हुआ कि सर या तो इसमें इन्फिनाइट सॉल्यूशंस हो सकते हैं या तो इसमें जीरो solution यानी नो solution हो सकते हैं। तो अब इसे पता कैसे करें? इसके लिए हमें निकालना पड़ेगा, हम्म क्या निकालना पड़ेगा? सुनाई नहीं दे रहा है। हाँ, एडजॉइंट ए। क्या निकालना होगा? एडजॉइंट ए। तो एडजॉइंट ए को निकालने के लिए बेटा मैं डायरेक्ट मेथड का इस्तेमाल करूंगा। वो डायरेक्ट मेथड क्या है कि आप लोग लिखें कोफैक्टर्स लेकिन ट्रांसपोज करके लिखें। कैसे लिखे? कोफैक्टर्स ही लेकिन ट्रांसपोज करके लिखें। तो ये आप लोगों को धीरे धीरे प्रैक्टिस होगा, मतलब एकदम से नहीं होगा, जैसा मैं हमेशा बताता हूं, एकदम से नहीं होगा, धीरे धीरे होगा। जब आप मेंटली स्ट्रांग हो जाएंगे कि हाँ अच्छा यही तो करना है यार, कोई इतना बड़ा काम थोड़ी ना है, है? तो वो वाली फीलिंग जब आपको आ जाएगी तब आप इसे डायरेक्टली कर सकते हैं। तो चलिए डायरेक्टली करके बताता हूं कि सर सबसे पहले वाले रो के अगर मैं कोफैक्टर्स लिखूंगा तो मुझे इन दी एंड क्या करना होता है? इन दी एंड मुझे ट्रांसपोज करना होता है एडजॉइंट निकालने के लिए। तो मैं रो के कोफैक्टर्स निकालूंगा लेकिन लिखूंगा उनको कॉलम्स में। कैसे लिखूंगा? कॉलम्स में। मैं आपको फिर से बताता हूं कि एक्चुअली मैं करने क्या वाला हूं। इस चीज को देखिएगा जरा। यहां पर अगर मैं वन का कोफैक्टर निकालता हूं तो this is two plus one three हो जाएगा, तो आप थ्री तो यहीं लिखोगे। टू का निकालोगे तो थ्री टू जो सिक्स माइनस टू कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, और ये नेगेटिव में रहेगा तो माइनस फोर हो जाएगा, और लास्ट में थ्री वन जा थ्री प्लस टू फाइव हो जाएगा। तो आप कोफैक्टर अगर लिखते तो ऐसे लिखते, आप कोफैक्टर लिखते तो ऐसे लिखते, लेकिन मैं चाहता हूं कि मैं सीधा एडजॉइंट लिखना चाहता हूं, तो मैं बस एक चीज करूंगा, मैं कहूंगा कि सर ये जो रो में लिखा है ना, इसको रो में ना लिखकर हम लोग कॉलम्स में लिख देते हैं, तो ऑटोमेटिकली ये ट्रांसपोज फॉर्मेट में आ रहा है और ये एडजॉइंट मैट्रिक्स हमारा बना देगा, है ना। बढ़िया, एकदम बढ़िया। चलो आगे चलो, इसी तरीके से कंटिन्यू रखते हैं। फिर सर दूसरे रो के लिए अगर मैं कोफैक्टर निकालूंगा तो पहले हो जाएगा टू टू जो फोर माइनस वन कितना हो जाएगा सर, थ्री हो जाएगा, लेकिन ये वाला माइनस में होता है तो माइनस के थ्री हो जाएगा, ठीक है सर। फिर टू वन जो टू प्लस टू सर फोर हो जाएगा, तो यहां पर हम लोगों को फोर लिखना होगा, ठीक है सर। वन वन जा one plus two sir one plus two, two two जा फोर हो जाएगा, तो वन प्लस फोर फाइव हो जाएगा, और ये नेगेटिव में आएगा तो ये माइनस के फाइव हो जाएगा। जी सर। आगे चलते हैं थर्ड रो के लिए, minus two minus one minus three हो जाएगा तो यह नेगेटिव थ्री आएगा। Next minus one minus three minus four हो जाएगा तो ये प्लस के फोर हो जाएगा, और लास्ट वन माइनस सिक्स यानी माइनस के फाइव हो जाएगा। सो ये हमारे पास क्या आ रहे हैं दोस्त, ये पूरा का पूरा एडजॉइंट ए मैट्रिक्स हमारे पास आ रहा है। अब क्या करें सर, अब आपको चेक करना था ना, तो चेक करने के लिए हम लोग क्या निकालेंगे दोस्त, हम लोग निकालेंगे कि सर एडजॉइंट मैट्रिक्स का प्रोडक्ट अगर बी मैट्रिक्स के साथ किया जाए तो एडजॉइंट मैट्रिक्स कितना है सर, ये है three minus three minus three minus four four और फोर, यहाँ फाइव माइनस फाइव और माइनस के फाइव है। इसको हम लोग मल्टीप्लाई कर रहे हैं बी मैट्रिक्स के साथ, that is eight ten and minus two के साथ। जी सर, यहां से मल्टीप्लाई करके बताइए भाई, थोड़ा सा मेहनत हो सकता है आप लोगों को लग रहा हो। थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, टेन थ्री जा minus thirty, minus three into minus two plus के सिक्स, अच्छा फोर एट जा minus thirty two, four ten जा प्लस के फोर्टी, फोर टू जा माइनस के एट हो जाएगा। जी सर, फाइव एट जा forty, minus five into ten minus fifty, minus five into two plus के टेन हो जाएगा। तो आप कहेंगे सर ये देखो हमारे पास इधर भी जीरो, इधर भी जीरो, इधर भी जीरो, यानी कि हमारे पास एक जीरो मैट्रिक्स के बराबर वैल्यू हो जाती है। कौन सर, एडजॉइंट ए और बी मैट्रिक्स का जो प्रोडक्ट है वो हमारे पास क्या आ जाता है, जीरो मैट्रिक्स आ जाता है। अरे वाह सर, जैसे ही मुझे एडजॉइंट ए और बी मैट्रिक्स का प्रोडक्ट जीरो मिल जाता है तो मैं क्या बोलूं, मैं बोलूंगा the system of linear equation is consistent. The system of linear equation is consistent, यानी इसका solution तो है, लेकिन सर solution है तो आप क्या करें, but has, but has infinite solutions, यानी इसके कितने सॉल्यूशंस है सर, इन्फिनाइट सॉल्यूशंस है, बहुत सारे सॉल्यूशंस है, वी कैन नॉट राइट।
लेकिन सर सॉल्व तो करना पड़ेगा, सॉल्व तो करना पड़ेगा, जबकि उसने लिखा है कि सॉल्व है तो सर सॉल्व करना पड़ेगा। तो सॉल्व कैसे करें? हम लोग सॉल्व ऐसे करते हैं कि हम लोग लेट कर लेते हैं। हम लोग क्या करते हैं दोस्त, हम लोग लेट करते हैं। लेट कर लो कि सर z की वैल्यू क्या है, z की वैल्यू k है। लेट कर लो z की वैल्यू क्या है, k है। यानी z की वैल्यू अगर आप वन रखते हो तो एक नया solution निकलेगा, z की वैल्यू टू रखते हो तो एक नया solution निकलेगा, z की वैल्यू थ्री रखोगे तो एक नया solution निकलेगा। सो हम लोग क्या रखें sir, let take an arbitrary constant that is k। हम लोगों ने मान लिया कि z की वैल्यू क्या है, कोई कांस्टेंट k है। अब इस वजह से हमारे पास ये जो equations है, ये equations तीन equations हैं, आप इनमें से किसी दो equations को ही लिखिए। दो क्यों सर? क्योंकि अब मेरा जो इक्वेशन होगा ना वो दो वेरिएबल का इक्वेशन बन जाएगा, बिकॉज आपने z को कांस्टेंट बना दिया है। तो now your equation will be two variable equation, और टू वेरिएबल इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए दो ही equations की जरूरत होती है। तीसरा इक्वेशन लिखकर आप अपना समय खराब करेंगे। तो कौन से उठाए, पहले दो उठा लो। पहले दो के हिसाब से सर ये बन जाएगा x प्लस टू वाई। ये क्या बन जाएगा दोस्त, ये बन जाएगा x प्लस टू वाई बन जाएगा। अच्छा, इधर z या k डाल देंगे तो ये कितना हो जाएगा सर, ये बन जाएगा एट माइनस के के बराबर हो जाएगा। अच्छा, तो let us say this is first equation. चलिए सेकंड, यहां पर थ्री एक्स है हमारे पास प्लस वाई है। अच्छा, z की वैल्यू k डाल दी, उधर जाके रखा तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा सर, टेन प्लस के हो जाएगा। अच्छा, ये हमारा सेकंड इक्वेशन हो गया। अब भाई आप लोग इतने स्मार्ट तो हो कि आप लोग इसे कैसे भी करके सॉल्व कर सकते हो। तो just use the elimination method और सब्स्टिट्यूशन मेथड जो आपको पसंद आता हो। मैं कहता हूं कि आप लोग इसको क्या करें, एलिमिनेशन मेथड से कर दें। तो मैं इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई बाय थ्री करता हूं, इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई बाय वन करता हूं, तो these equations will be looking like three x plus six y बराबर ट्वेंटी फोर माइनस के थ्री के हो जाएगा। इधर से करेंगे थ्री एक्स प्लस वाई बराबर टेन प्लस के हो जाएगा। जी सर, सॉल्व करना जानते हैं, माइनस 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 माइनस, हाँ जी, माइनस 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 माइनस। तो सर थ्री एक्स और थ्री एक्स तो कट गए, ठीक है। सिक्स वाई में से वाई गया तो बेटा आपके पास फाइव वाई बचेगा, ठीक है। ट्वेंटी फोर में से टेन गया तो सर फोर्टीन बचेगा, और माइनस थ्री के और माइनस के मिलाकर माइनस के फोर के हो जाएगा। तो अपने पास y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, फोर्टीन माइनस फोर के अपॉन में फाइव हो जाएगा। जी सर, ठीक है। अब आप चाहे तो ये y की वैल्यू रखकर बेटा x की वैल्यू निकाल के दे सकते हैं। चलिए हम लोग कोशिश करते हैं y की वैल्यू रखकर x की वैल्यू निकालने की कोशिश करते हैं। X की वैल्यू कितनी होनी चाहिए सर, पहली इक्वेशन को अगर मैं इस्तेमाल करूं तो वो eight minus k minus two y होना चाहिए। कितना होना चाहिए, eight minus k minus two y होना चाहिए। अब सर y कितना है, y तो सर फोर्टीन माइनस फोर के अपॉन में फाइव है। कितना है, फोर्टीन माइनस फोर के अपॉन में फाइव है। जी सर, ठीक है। तो अब हम लोग x की वैल्यू क्या निकाल सकते हैं, we can take the LCM. तो ये हो जाएगा चालीस माइनस पांच के माइनस ट्वेंटी एट प्लस एट के डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा सर, पांच हो जाएगा। So we can say that कि सर x की वैल्यू क्या आ जाती है, भाई 40 माइनस अट्ठाईस कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा, और माइनस पांच के प्लस आठ के मिलाकर आपके पास कितना हो जाएगा, तीन के हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा 12 प्लस थ्री के अपॉन में 5 हो जाएगा। तो हमारा जो solution होना चाहिए वो क्या होना चाहिए सर, आंसर क्या होना चाहिए? आंसर यहां लिख रहे हैं कि सर x की वैल्यू जो है वो हमारे पास 12 प्लस थ्री के अपॉन में 5 है। आपके पास y की वैल्यू क्या है सर, y की वैल्यू है 14 माइनस फोर के अपॉन में 5 है, और z की वैल्यू क्या है सर, z की वैल्यू हमारे पास k है। So this is the solution, that is infinite solutions. आप जैसे जैसे k की वैल्यू डालते रहेंगे वैसे वैसे x, y और z तीनों की सेपरेट सेपरेट वैल्यूज आती रहेंगी। So this is the complete process भाई, एकदम बढ़िया से समझ में आया कि sir infinite number of solutions कैसे निकालते हैं। अब कुछ बच्चों के सवाल उठेंगे कि क्या सर हम लोग सिर्फ z को ही k रख सकते हैं या फिर हम लोग x और y को भी k रख सकते हैं? आपने z को रखा तो क्या अगर हम लोग z की जगह x और y को k रख सकते हैं? बेटा हाँ, सबसे पहली चीज हाँ, लेकिन इन जनरल अगर मैं बात करूं कि मान लीजिए आप किसी बुक को फॉलो कर रहे हैं तो उस बुक में जो आंसर आपका मैच कराया जाएगा ना वो z बराबर k रखकर ही मैच कराया जाएगा। जैसे आप x की वैल्यू k रखेंगे तो आपके y और z की वैल्यू बदल जाएगी, अगर आप y की वैल्यू k रखेंगे तो आपके x और z की वैल्यू बदल जाएगी। तो अभी जो आंसर्स जनरली जो बुक्स में मैच कराया जाता है वो z बराबर k रखने पर मैच करवाया जाता है, ना कि x और y। मतलब ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि x और y रखते ही नहीं है, ना ही रख सकते हैं, बिल्कुल रख सकते हैं, बट इन जनरल किताबों में जो भी आप बुक्स फॉलो करते हैं तो उसमें z बराबर k रखकर इन्फिनाइट सॉल्यूशंस को निकाला जाता है। तो बात समझ में आ गई, एकदम बढ़िया से समझ में आ गया। बेसिक कैलकुलेशन है कि सर हमें बस पता करना है और उसको थ्री वेरिएबल इक्वेशन से टू वेरिएबल इक्वेशन में लिखना है और टू वेरिएबल इक्वेशन को सॉल्व करके उसमें से x और y की वैल्यू निकाल लेनी है। बढ़िया एकदम। जी सर आगे चलते हैं, आगे देखते हैं आगे क्या हमारे पास है, कौन सा मेन्यू हमारे सामने है। तो ये कह रहा है कि sir check the consistency of the system of equations, ठीक है चेक कर लेंगे। और फिर बोल रहा है कि यदि कंसिस्टेंट है देन फाइंड द solution. <clears throat> अगर कंसिस्टेंट है, अगर solution है तो बताइए कितने solution है और उनके सॉल्यूशंस क्या क्या होंगे। तो लेट्स चेक। भाई सबसे पहला काम क्या करेंगे, इन equations को देख के हम लोग ए मैट्रिक्स बना लेंगे। ए मैट्रिक्स क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा वन वन माइनस वन हो जाएगा, ये हो जाएगा two one two, two one two हो जाएगा, ये हो जाएगा, देखिए z पहले लिखा है और x लिखा ही नहीं है, यानी जीरो माइनस वन और फोर हो जाएगा। ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा दोस्त कि x का कोएफिशिएंट है नहीं, y का कोएफिशिएंट नेगेटिव वन है और z का कोएफिशिएंट फोर है। जी सर बी मैट्रिक्स कितना हो जाएगा दोस्त, बी मैट्रिक्स हो जाएगा हमारे पास जीरो, टेन और फोर हो जाएगा, ठीक है सर। जहां एक्स मैट्रिक्स कितना हो जाएगा सर, एक्स मैट्रिक्स हमारे पास एक्स, वाई और जेड हो जाएगा। तो सिस्टम कंसिस्टेंट है या नहीं है ये हम लोग कैसे पता लगाते हैं सर, ये पता लगाते हैं हम लोग डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल कर, है ना। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालते हैं दोस्त, डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालेंगे तो लेट अस एक्सपैंड। पहले ही रो से कर रहा हूं, आप चाहे कहीं और से कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे सी वन से मुझे फायदा होगा और आर थ्री से फायदा होगा। तो लेट्स सॉल्व दिस। पहले रो से ही कर रहे हैं, फोर वन जा फोर प्लस टू सिक्स हो जाएगा, जी सर। टू फोर जा एट माइनस जीरो, टू फोर जा एट माइनस जीरो यानी माइनस के एट हो जाएगा, जी सर। और फिर टू वन जा माइनस के टू, माइनस के टू इंटू माइनस के वन बेटा प्लस टू हो जाएगा, तो आपके पास जीरो आ गया सर। अभी अपन डाउट में है कि डिटर्मिनेंट ए जो है वो जीरो के बराबर आ जाता है, तो अब जो system of equation है वो कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है, ये डाउट है। ये डाउट कैसे क्लियर होगा सर, एडजॉइंट निकालकर। कैसे क्लियर होगा, एडजॉइंट निकालकर। एडजॉइंट को जब निकालेंगे तो एडजॉइंट से हमें पता लगेगा उनके प्रोडक्ट के बारे में। चलिए तो मैं पहले एडजॉइंट मैट्रिक्स निकाल के देता हूं। यहां से हम लोग डायरेक्ट <clears throat> मेथड का इस्तेमाल करेंगे, दैट इज कोफैक्टर्स को ट्रांसपोज करते हुए ही लिखेंगे। तो सबसे पहला कोफैक्टर हमारे पास हो जाएगा four minus two that is six, four minus minus two that is six, okay. Next हो जाएगा एट माइनस जीरो यानी माइनस के एट हो जाएगा, और लास्ट में हो जाएगा माइनस टू, तो यहां माइनस टू आ जाएगा, जी सर। नेक्स्ट सर इसके लिए हो जाएगा फोर माइनस वन थ्री हो जाएगा, तो ये माइनस के थ्री देगा। अच्छा नेक्स्ट फोर माइनस जीरो तो ये फोर हो जाएगा, जी सर। नेक्स्ट हमारे पास माइनस वन माइनस जीरो यानी नेगेटिव वन, तो ये प्लस के वन हो जाएगा, ठीक है सर। आगे चलते हैं, थर्ड रो से टू प्लस वन थ्री हो जाएगा, तो इधर थ्री आ जाएगा, जी सर। फिर आगे चलते हैं, टू प्लस टू फोर आ जाएगा, लेकिन ये माइनस के फोर रिजल्ट करेगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं, वन माइनस टू यानी कि माइनस के वन हो जाएगा, और ये माइनस के वन हमारे पास आ जाता है। ठीक है भाई, यहां तक हमें कोई बात बिल्कुल दिक्कत नहीं दे रही है। अब हम जानते हैं कि सर अब हमें चेक करने के लिए क्या करना पड़ेगा, अब हमें एडजॉइंट ए मैट्रिक्स को, एडजॉइंट ए मैट्रिक्स को बी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करना है। तो एडजॉइंट ए मैट्रिक्स कितना है sir, six minus three three minus eight four minus four minus two one और माइनस वन है। इसको बी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए सर। जीरो टेन और फोर दिया हुआ है, जीरो टेन और फोर दिया हुआ है, ठीक है सर। करके देखते हैं आंसर कितना आता है, लेट्स सी भाई। सिक्स जीरो जो जीरो माइनस थर्टी प्लस ट्वेल्व, तो ये माइनस के थर्टी प्लस के ट्वेल्व आ जाएगा, जी sir. Eight zero zero four ten जा फोर्टी माइनस सिक्सटीन, फोर टेन जा फोर्टी माइनस सिक्सटीन आ जाएगा, ठीक है sir. Two zero zero one ten जा टेन माइनस फोर यानी टेन माइनस के फोर आ जाएगा। So you can clearly see that कि सर तीस माइनस तीस प्लस बारह माइनस के एटीन आ जाएगा, चालीस माइनस सोलह सर हमारे पास ट्वेंटी फोर आ जाएगा, टेन माइनस फोर हमारे पास सिक्स आ जाएगा, जो कि एक्चुअली में एक जीरो मैट्रिक्स नहीं है सर, जीरो मैट्रिक्स नहीं है। एडजॉइंट ए और बी मैट्रिक्स का प्रोडक्ट जो है वो जीरो मैट्रिक्स नहीं है। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, हम लोग ये बोल सकते हैं देयरफॉर, क्या बोल सकते हैं, therefore the system of linear equation, system of linear equations Is not consistent है ना जी, इज नॉट consistent. और consistent नहीं है तो इसका मतलब यह हुआ इट हैज नो solution. जी सर। और अगर solution है ही नहीं भाया, अगर solution है ही नहीं तो निकाले क्या, कद्दू? तो उसने बोला अगर consistent है तो solution निकालिए। सर consistent है नहीं तो solution कहां से निकालें, नहीं निकलेगा, तो आगे करने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन यहीं पर खत्म कर दिया जाएगा। तो ये था अपना बेसिक आइडिया कि इन्फिनाइट सॉल्यूशंस कैसे निकालते हैं, और अगर solution है नहीं तो निकालने की आवश्यकता नहीं है, बट चेक कैसे करेंगे ये एडजॉइंट ए और बी के प्रोडक्ट के साथ। भाई एकदम बात मुद्दे तक समझ में आई है कि नहीं आई है? आई है ना? तो इसको प्रैक्टिस करना है, कम से कम दो बार अपने हाथों से सॉल्व कीजिएगा बेटा, कम से कम दो बार मिनिमम। मैक्सिमम अपनी अपनी श्रद्धा के ऊपर है बेटा, कौन कितना चढ़ावा चढ़ाना चाहता है उतना। <laughs> ठीक है, ठीक है भाई, ठीक है, बच्चे बहुत समझदार एकदम। आगे चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं क्या कह रहा है सर। यहां पर अब देखो कुछ चीजें ऐसी होती हैं जहां पर आपको लग रहा होता है कि आ, ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा, तो यहां पर एक प्रॉपर्टी का इस्तेमाल मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आराम से देखिए। यहां पर सबसे पहले क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सर अगर हमारे पास ए मैट्रिक्स जो है वो ये है, ठीक है, ठीक है सर है, आगे तो कहता फाइंड ए इनवर्स, ढूंढ देंगे सर, कोई बड़ी बात है कि आपने सिखाया हमको, ढूंढ देंगे। फिर वो कह रहा है कि hence solve the system of linear equation. अच्छा हेंस का मतलब बेटा ये याद रखना, ये बहुत सारे बच्चों को ना मालूम नहीं होता, लेकिन मैं फिर भी आ, बहुत क्लियरली बता देता हूं। हेंस का मतलब ये होता है, ये हेंस आपको क्या बताने की कोशिश करता है, वो ये बताने की कोशिश करता है कि आप बेटा इस system of linear equation को सॉल्व कर सकते हो एक अलग मेथड से। आप शुरुआती दौर पर इसका ए मैट्रिक्स बनाओगे, इसका बी मैट्रिक्स बनाओगे, फिर उससे इनवर्स निकालोगे, सॉल्व करोगे। लेकिन ये जो हेंस शब्द आपको दिखता है ना दोस्त, ये हेंस शब्द बोलता है कि मुझे कुछ भी हो जाए इसका इस्तेमाल करना होगा। इससे पहले जो आपसे प्रूव करवाया गया हो या फिर जो भी चीज आपसे निकलवाई गई हो, वो कहता है कि सर इसका इस्तेमाल करना है ये क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। हेंस शब्द का मतलब बेटा इस तरीके से निकालना है आप लोगों को, ठीक है, कि ये कर लिया, अच्छा अब इसका इस्तेमाल करो इसको सॉल्व करने के लिए, hence solve the system of linear equation. तो चलिए मैं बताता हूं कि इसमें क्या करना है, आप लोग आराम से देखिए, ठीक है। <clears throat> कॉपी पेन तैयार रखिएगा और साथ साथ सॉल्व कीजिएगा कि सर ए मैट्रिक्स है तो सबसे पहली बात तो ये कि मुझे इनवर्स ढूंढना है, मैं डिटर्मिनेंट ए निकाल लेता हूं। डिटर्मिनेंट ए कितना हो जाएगा, पहले वाले रो से खोल लेते हैं, वन प्लस थ्री फोर हो जाएगा तो इधर फोर आ जाएगा, टू प्लस थ्री फाइव आ जाएगा तो इधर माइनस के माइनस माइनस प्लस फाइव आ जाएगा, जी सर, और टू माइनस वन वन हो जाएगा तो वन वन जा वन हो जाएगा, चार पांच नौ और एक दस हो जाएगा, जी सर बढ़िया, एकदम बढ़िया, यहाँ पर दस आ गया और दस आ गया, इसका मतलब सर ये नॉन जीरो है तो हम लोग बोलेंगे ए इनवर्स एग्जिस्ट करता है सर, ए इनवर्स एग्जिस्ट करता है। अब इसके साथ हम लोग क्या निकालेंगे सर, हम निकालेंगे एडजॉइंट ऑफ ए मैट्रिक्स, जी sir adjoint of A matrix निकालें और थोड़ा आराम से निकालें। वन प्लस थ्री सर फोर हो जाएगा, नेक्स्ट हमारे पास टू प्लस थ्री फाइव हो जाएगा तो ये माइनस के फाइव हो जाएगा, और फिर इसके बाद टू माइनस वन वन हो जाएगा। अच्छा आगे चलते हैं जी, आगे चलते हैं, नेक्स्ट हमारे पास आ जाएगा minus one minus one minus two, यानी ये प्लस के टू हो जाएगा, ठीक है। वन माइनस वन जीरो आ जाएगा, ठीक है। और लास्ट में वन प्लस वन टू आ जाएगा, तो ये भी माइनस के टू बन जाएगा। नेक्स्ट थ्री माइनस वन टू हो जाएगा, तो इधर टू आ जाएगा, ठीक है। <clears throat> और इसके आगे चलते हैं तो हमारे पास आ जाएगा minus three minus two minus के फाइव आ जाएगा, so minus minus plus five आ जाएगा, जी ठीक है। आगे चलते हैं, हमारे पास आ रहा है one minus minus plus two, यानी थ्री आ जाएगा, तो इधर हमारे पास थ्री आ जाएगा। So this will be the adjoint matrix. अच्छा, यहां से हम लोग क्या निकालेंगे सर? यहां से हम लोग निकालेंगे ए इनवर्स। ए इनवर्स कैसे निकलेगा? वन अपॉन में determinant A times of adjoint A matrix आ जाएगा। इसका मतलब वन अपॉन में डिटर्मिनेंट ए यानी टेन हो जाएगा, ठीक है। और एडजॉइंट ए मैट्रिक्स हमारे पास है four two two minus five zero five, अच्छा वन माइनस टू और थ्री, ये हमारे पास ए इनवर्स मैट्रिक्स बन जाता है। अब इसका क्या करें, रुको जरा, सबर करो, हैं, चलो आगे देखो। इसके आगे क्या करना है सर? अब बोल रहा है कि हेंस, यानी इसका इस्तेमाल करें इस सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए। तो अब देखो बेटा, ए मैट्रिक्स का नाम तो हमने ले रखा है। अगर मैं आपसे ये कहूं कि मुझे जो मैट्रिक्स यहां से बनेगा उस मैट्रिक्स को एक बार बनाकर देखो इन इक्वेशंस की मदद से, तो आप कहेंगे सर इस इक्वेशन में बनेगा वन टू वन बनेगा, फिर आ जाएगा बेटा आपके पास माइनस वन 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 आ जाएगा, माइनस वन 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 आ जाएगा, और हमारे पास वन माइनस थ्री और वन आ जाएगा। ये हमारे पास मैट्रिक्स हो जाएगा। इसका बी मैट्रिक्स क्या हो जाएगा सर? इसका बी मैट्रिक्स बनेगा फोर जीरो और टू बनेगा, फोर जीरो और टू बन जाएगा जी सर। और हमारे पास एक्स मैट्रिक्स क्या हो जाएगा सर? एक्स मैट्रिक्स बन जाएगा हमारे पास एक्स वाई और जेड बन जाएगा। अब आपका ऑब्जर्वेशन स्किल काम करेगा बेटा। ऑब्जर्वेशन स्किल क्या कहता है कि सर ये जो हमारे पास मैट्रिक्स बना है जिसको अभी तक हम लोगों ने नाम नहीं दिया, और ये मैट्रिक्स की खास बात क्या है कि सर ये ना इस वाले मैट्रिक्स का, इस वाले मैट्रिक्स का क्या है, ट्रांसपोज है। क्या है भाई? ट्रांसपोज है। क्या है? ट्रांसपोज है। आप लोग देख सकते हो भाई, देखो रो को कॉलम में लिख रखा है, है ना, तो सर ये ट्रांसपोज है। यानी ये हमारे पास कौन है सर? ये हमारे पास ए ट्रांसपोज का मैट्रिक्स है। कौन है दोस्त? ए ट्रांसपोज का मैट्रिक्स है। तो हम लोग यहां से बोल सकते हैं सच that, जब हम लोगों ने ये लिख दिया तो मैट्रिक्स इक्वेशन क्या बन गई सर? मैट्रिक्स इक्वेशन बन गई ए ट्रांसपोज बी बराबर एक्स बन गया। यानी कि जो हमारे पास, सॉरी मैंने कुछ गलत लिख दिया, ए ट्रांसपोज एक्स बराबर बी बन गया। जी सर, इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास एक्स मैट्रिक्स जो होगा वो ए ट्रांसपोज का इनवर्स हो जाएगा और इधर जाके बी से मल्टीप्लाई हो जाएगा।
ये हो जाएगा। तो सर हमें ए ट्रांसपोज का इनवर्स ढूंढना पड़ेगा? नहीं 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 नहीं, यही तो कैच है भाई, यही तो कैच है। कैच क्या है सर? कैच ये है, कैच के मसाले नहीं भाई, कैच ये है कि हम लोग प्रॉपर्टी बेसिस पे जानते हैं कि सर ए ट्रांसपोज का जो इनवर्स होता है वो एक्चुअली में ए इनवर्स का ट्रांसपोज हो जाता है। क्या हो जाता है सर? ए इनवर्स का ट्रांसपोज हो जाता है। और ए इनवर्स कौन है? ए इनवर्स तो ये है। सर इसका ट्रांसपोज कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। तो जब आप इसका ट्रांसपोज करोगे तब आप मुझसे ये कहोगे कि सर ये जो एक्स मैट्रिक्स है ना, एक्स मैट्रिक्स कौन है सर? एक्स मैट्रिक्स है एक्स वाई जेड है जी सर। और ए ट्रांसपोज का इनवर्स, सर ए ट्रांसपोज का इनवर्स कौन होगा? ए इनवर्स का ट्रांसपोज, यानी मुझे इस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज कर देना है तो वन बाई टेन तो रहेगा। मैट्रिक्स का ट्रांसपोज कर दीजिए मेरे दोस्त, मैट्रिक्स का ट्रांसपोज करेंगे तो फोर टू टू ऐसे लिखेंगे, ठीक है, माइनस फाइव जीरो फाइव ऐसे लिखेंगे और वन माइनस टू थ्री ऐसे लिखेंगे, जिसको बी मैट्रिक्स के साथ हमें मल्टीप्लाई करना है, दैट इज फोर जीरो टू लिखना है जी सर। अब आगे करें, करो सर करो। तो ये वन अपॉन में टेन है जी सर, और यहां पर फोर फोर जा सिक्सटीन, टू वन जा टू है ना, फोर फोर जा सिक्सटीन, टू वन जा टू, तो यहां पर हमारे पास एटीन आ जाता है जी सर, ठीक है। पक्का मैं उम्मीद करता हूं कि कोई गलती ना हो, बाकी देखते हैं <clears throat> हमारे पास आंसर क्या आने वाला है। ओके नेक्स्ट, टू फोर जा एट और टू टू जा माइनस फोर, यानी यहां पर फोर आने वाला है, ठीक है जी। ओके टू फोर जा एट और थ्री टू जा सिक्स, एट सिक्स जा फोर्टीन आने वाला है, एट और सिक्स फोर्टीन आने वाला है, यानी ये बनने वाला है हमारे पास नाइन अपॉन में फाइव, टू अपॉन में फाइव और सेवन अपॉन में फाइव, ये नंबर्स बनने वाले हैं। तो ये हमारे पास एक्स वाई जेड से जब आप कंपेयर करेंगे तो आप कहेंगे सर हमारे पास आंसर क्या आएगा? हमारे पास आंसर जो आएगा वो होना चाहिए एक्स बराबर नाइन अपॉन में फाइव, वाई बराबर टू अपॉन में फाइव और z बराबर सेवन अपॉन में फाइव आना चाहिए। तो भाई मुझे थोड़ा सा डाउट आ रहा है, मैं एक बार चेक कर लेता हूं क्या ये आंसर सही है या नहीं है, ये एक बार चेक करना हमारे लिए ज़रूरी है। तो मैं सबसे पहले वाले इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करके देखता हूं, nine by five plus seven by five यानी sixteen by five, sixteen by five plus four by five, twenty by five four आ रहा है, पहला इक्वेशन सेटिस्फाइड है। नेक्स्ट इक्वेशन रखकर देखते हैं, वाई प्लस जेड करेंगे तो nine by five minus nine by five zero आ रहा है, बिल्कुल। थर्ड वाली इक्वेशन में रखकर देखते हैं, एक्स प्लस जेड हो जाएगा सिक्सटीन बाई फाइव और थ्री टू जा सिक्स यानी टेन बाई फाइव टू आ रहा है। सर ये कंप्लीटली सेटिस्फाई कर रहा है, तो I am pretty sure कि यही मेरा आंसर होना चाहिए। तो अभी आपको समझ में आया कि हम लोगों ने कैसे इसका इस्तेमाल किया, इसका इस्तेमाल कैसे किया। अब आपको समझ में आएगा कि हेंस वर्ड का क्या एग्जैक्ट मीनिंग यहां पर निकल रहा है, जिस बेसिस पे हम लोग कह रहे हैं कि अगर हम लोगों ने ए इनवर्स को निकाल लिया था, अगर हम लोगों ने ए इनवर्स को निकाल लिया था तो उसका इस्तेमाल हम लोगों ने किया Given system of linear equation को सॉल्व करने के लिए। तो ये इन जनरल आपको जनरली ट्रांसपोज मैट्रिक्स दे देता है यहाँ पर, या फिर आपको सेम मैट्रिक्स भी पकड़ा सकता है। तो आपको ध्यान रखना है कि जो system of linear equation से जो मैट्रिक्स बन रहा है वो सेम मैट्रिक्स है जो आपको क्वेश्चन में दिया गया है, या फिर उस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज है। बढ़िया, एकदम बढ़िया है ना, चल रहे हैं ना एकदम धांसू तरीके से चल रहे हैं, बात समझ में आ रही है जी बिल्कुल। चलते हैं फिर आगे, चलते हैं आगे, देखते हैं आगे क्या हमारे लिए तैयार है। देखो बेटा, अब हम लोग एंटर कर रहे हैं एप्लीकेशंस, यानी यहां पर हम लोगों को कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना होगा। वर्ड प्रॉब्लम्स, बिल्कुल सर, वर्ड प्रॉब्लम्स देखिए कह रहा है the sum of three numbers is six. अच्छा, तो हम लोग सबसे पहले ये कर लेते हैं कि let the three numbers be, let the three numbers be X, Y and Z. तीनों नंबर्स हम लोगों ने मान लिए। तो ये सबसे पहली कंडीशन में यहां पर हम लोग लिख ले अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, यानी ATQ, ठीक है। इसमें ये बोल रहा है कि तीनों नंबर्स का जो सम है that is x plus y plus z जो है वो हमारे पास कितना है सर, सिक्स है। ये मेरा पहला इक्वेशन बन गया। नेक्स्ट कह रहा है कि if we multiply the third number by two and add the first number to the result. अच्छा, ये कह रहा है फर्स्ट नंबर में ऐड करना है क्या, थर्ड नंबर का टू टाइम्स, ठीक है। We get seven, हमें क्या मिलता है सर, सेवन मिलता है। अच्छा, next by adding second and third numbers to the three times of first number. Sir first number का थ्री टाइम्स, इसमें सेकंड नंबर और थर्ड नंबर को ऐड कर देते हैं तो हमारे पास रिजल्ट कितना आता है सर, ट्वेल्व आता है। ये हो गए हमारे system of linear equations. जी सर, बेसिक बात समझ में आती है, यस। यहां से हम लोग क्या तैयार करेंगे सर, यहां से हम लोग ए मैट्रिक्स, बी मैट्रिक्स और एक्स मैट्रिक्स बना लेते हैं। तो हमारे पास ए मैट्रिक्स कितना हो जाएगा, ए मैट्रिक्स हो जाएगा वन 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 हो जाएगा, वन जीरो टू हो जाएगा, थ्री वन वन हो जाएगा। जी सर, बिल्कुल सर। बी मैट्रिक्स कितना हो जाएगा हमारे पास, बी मैट्रिक्स हो जाएगा सिक्स सेवन और ट्वेल्व, सिक्स सेवन और ट्वेल्व हो जाएगा। एक्स मैट्रिक्स क्या हो जाएगा सर, एक्स मैट्रिक्स हो जाएगा हमारे पास एक्स वाई और जेड, जो भी अननोन्स आप लोगों ने कंसीडर किए थे। जी सर, अब आगे क्या करते हैं, इसे सॉल्व करने के लिए हमारा अगला स्टेप क्या होता है सर, अगला स्टेप होता है डिटर्मिनेंट ए पता करना। तो डिटर्मिनेंट ए निकालते हैं दोस्त, ये कितना हो जाएगा, zero minus two that is minus के टू, ठीक है सर, माइनस के टू। अच्छा, नेक्स्ट हमारे पास आ जाएगा वन माइनस सिक्स यानी माइनस के फाइव, माइनस माइनस प्लस के फाइव हो जाएगा, ठीक है सर। आगे चलते हैं, हमारे पास वन माइनस जीरो यानी कि यहाँ पर प्लस वन आ जाएगा, तो छह में से दो गए तो चार आ जाएगा सर, नॉन जीरो है, इसका मतलब ए इनवर्स एग्जिस्ट करता है, ठीक है सर, ए इनवर्स एग्जिस्ट करता है। ए इनवर्स एग्जिस्ट करता है तो अब हम किसको बुलाएंगे सर, अब हम लोग बुलाएंगे एडजॉइंट मैट्रिक्स को। एडजॉइंट मैट्रिक्स हाजिर हो, जी सर हाजिर तो मुझे करना पड़ेगा ना, आप लोग को भी करना पड़ेगा। तो सबसे पहले अगर मैं कोफैक्टर्स निकालने की कोशिश करूं तो zero minus two that is minus के टू आ जाएगा, तो यहां पर आ जाएगा माइनस के टू।
नेक्स्ट हम लोग लगाने के वन माइनस सिक्स यानी माइनस के फाइव, तो माइनस माइनस ये प्लस के फाइव हो जाएगा, ठीक है जी, बिल्कुल बढ़िया। नेक्स्ट हम लोग निकालेंगे one minus zero that is one आ जाएगा, तो इधर आ जाएगा वन, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, वन माइनस वन तो इधर आ जाएगा हमारे पास जीरो, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्या आ जाएगा, वन माइनस थ्री यानी माइनस के टू, तो इधर माइनस के टू आ जाएगा। एंड लास्ट हमारे पास वन माइनस के थ्री, ओके वन माइनस के थ्री, बिल्कुल वन माइनस के थ्री, यहाँ पे माइनस टू आ जाएगा लेकिन माइनस माइनस प्लस टू हो जाएगा। नेक्स्ट टू माइनस जीरो यानी यहाँ पर टू आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्या आ जाएगा, टू माइनस के वन यानी वन आ जाएगा, जो कि माइनस के वन आपको रिजल्ट देगा कोफैक्टर्स के हिसाब से। और फिर उसके बाद जीरो माइनस वन यानी यहाँ पर माइनस के वन आ जाएगा। So this is the adjoint matrix. अब हम लोग जानते हैं सर ए इनवर्स क्या होता है, ए इनवर्स होता है वन अपॉन में determinant A times of adjoint A matrix हो जाएगा। सर determinant की वैल्यू आई है वन अपॉन में four times of minus two zero two five minus two minus के one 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 two and minus के one. So this is the required A inverse matrix, ठीक है जी। सर यहां तक हम लोग अच्छे से निकालना जानते हैं, तो इतना जानते हो तो भाई फिर उसके बाद तो तुम्हें ये बात मालूम ही है ना कि हमारे पास यहां से मैट्रिक्स इक्वेशन क्या बनती है सर, ए एक्स बराबर बी बनती है, तो इट इंप्लाइज दैट एक्स बराबर क्या हो जाएगा सर, ए इनवर्स बी हो जाएगा। तो अब क्या करें, क्या करें, सो जाए? नहीं बेटा, सॉल्व करो। यहां से आगे चलते हैं तो हम, हम कहेंगे सर अगर हमें एक्स मैट्रिक्स निकालना है तो एक्स मैट्रिक्स निकालने के लिए हम लोग मैट्रिक्स इक्वेशन का इस्तेमाल करेंगे कि X matrix is equals to A inverse B हो जाएगा। सो एक्स मैट्रिक्स है एक्स वाई जेड, जिसमें ए इनवर्स मैट्रिक्स है वन अपॉन में four times of matrix that is two minus two zero two minus two zero two, और यहां पर आ जाएगा फाइव माइनस टू माइनस के वन, और यहां आ जाएगा वन टू माइनस के वन। इसका बी मैट्रिक्स के साथ प्रोडक्ट कर दीजिए दोस्त। बी मैट्रिक्स हमारे पास कितना है, six seven twelve, six seven twelve हो जाएगा, ठीक है जी। आगे करते हैं मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करते हैं सर, ये वन अपॉन में फोर है, डायरेक्ट कैलकुलेट करने की कोशिश करें, सिक्स टू जा माइनस ट्वेल्व, जीरो से फर्क नहीं पड़ता, ट्वेल्व टू जा twenty four, twenty four minus twelve sir कितना आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा, ठीक है। फाइव सिक्स जा thirty, thirty minus fourteen sir sixteen, sixteen minus twelve sir four, sixteen minus twelve four, ठीक है। Six plus fourteen twenty, twenty minus twelve eight, twenty minus twelve eight. तो अब अगर आप इससे निकालोगे तो आपके पास मैट्रिक्स क्या बन जाता है सर, ये बन जाता है थ्री, ये बन जाता है वन, ये बन जाता है टू, और ये सब बराबर हो जाएगा किसके बेटा, एक्स वाई जेड मैट्रिक्स के बराबर हो जाएगा। सो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास जो आंसर होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, एक्स बराबर थ्री होना चाहिए, वाई बराबर वन होना चाहिए और जेड बराबर टू होना चाहिए। आप क्रॉस वेरिफिकेशन के लिए इन तीनों equations में क्या करें, इन तीनों वैल्यूज को सब्सटीट्यूट करवाकर एक बार चेक भी कर ले, बट जितने सही आंसर्स ये आए हैं फ्रैक्शन फ्रैक्शन में नहीं है, तो आप भरोसा कर सकते हैं कि हमारे आंसर्स जो हैं वो बिल्कुल सही हैं। बाकी लेकिन मैं आप लोगों को सजेशन ये दूंगा कि भाई पेपर में रिस्क ना ले, है ना।
बाबू भैया भी बोले हैं, क्या बोले हैं, मेरे को रिस्क नहीं लेने का रे बाबा, तो रिस्क नहीं लेने का, सीधा वैल्यू को चेक कर लो यार। तो आप लोगों को ये पता होगा कि हमारा आंसर जो आया ना वो हंड्रेड परसेंट सही है, है ना। तो रिस्क नहीं लेने का, एकदम रिस्क नहीं लेने का, ठीक है। महान आत्मा बाबू भैया बोले हैं। आगे चलते हैं सर, आगे हमारे पास क्या है, बड़े बड़े सवाल करवा रहा हूं दोस्त, बड़े बड़े सवाल। और यहां से देखो इसके बाद हम लोग तैयार हैं आगे चलने के लिए। क्या है, एक और हमारे पास एक बहुत ही बेहतरीन सवाल है, थोड़ा कंफ्यूजिंग आप लोगों के लिए हो सकता है लेकिन आराम से समझिएगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है सर, एक हमारे पास अमाउंट है पांच हजार रुपए, उसको क्या किया गया, तीन इन्वेस्टमेंट में डाला गया, एक छह परसेंट, सात परसेंट और आठ परसेंट के पर एनम इंटरेस्ट पर, ठीक है। और the total annual income is three hundred and fifty eight, यानी जो इंटरेस्ट हमारे पास आ रहा है वो थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी एट आ रहा है। If the combined income from the first two investment is seventy more than the income from the third, find the amount of the each investment by matrix method. अच्छा जी, देखो सबसे पहले तो मैं ये है कि मेरे पास पांच हजार रुपए है। ध्यान से देखिएगा दोस्त, यहां पर पहले मैं आप लोगों को स्ट्रक्चर बता रहा हूं। ये पांच हजार रुपए है मेरे पास, इस पांच हजार रुपए को मैं तीन हिस्सों में तोड़ दूं, ठीक है सर, तीन हिस्सों में तोड़ दूंगा तो मैंने मान लिया कि सर पहले इन्वेस्टमेंट के लिए मैंने एक्स रुपए निकाले, दूसरे इन्वेस्टमेंट के लिए मैंने वाई रुपए निकाले और तीसरे इन्वेस्टमेंट के लिए मैंने जेड रुपए निकाले, ठीक है सर। तो इसका मतलब मेरा सबसे पहला इक्वेशन क्या हो जाएगा कि सर एक्स रुपए, वाई रुपए और जेड रुपए जोड़े तो सीधा सीधा मेरे पास फाइव थाउजेंड रुपया आएगा। आएगा सर, एकदम बढ़िया बात समझ में आती है, बिल्कुल बेसिक बात बोल रहा हूं, बिल्कुल बेसिक बात। अच्छा, अब क्या हो रहा है कि सर आपने ये जो पैसा डाला, ये जो पैसा आपने पहली इन्वेस्टमेंट फर्म में डाला, इसमें आपको कितना इंटरेस्ट मिल रहा है सर, छह परसेंट का। तो छह परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है, तो इंटरेस्ट कितना हो गया सर, इधर से इंटरेस्ट हो गया छह परसेंट, यानी छह अपॉन हंड्रेड इंटू एक्स हो गया। इसे आपने दूसरी इन्वेस्टमेंट फर्म में डाला तो बेटा उसमें हमारा इंटरेस्ट कितना निकल कर आ रहा है सर, सेवन परसेंट का, यानी सेवन वाई अपॉन में हंड्रेड हो जाएगा। ये वाला पैसा आपने तीसरे इन्वेस्टमेंट फर्म में डाला जिसमें इंटरेस्ट आपका कितना आ जाएगा बेटा, एट जेड अपॉन में हंड्रेड, यानी जेड रुपीज का एट परसेंट आपका फायदा हो जाएगा, ये इंटरेस्ट आपको मिल रहा है, ठीक है। यहां तक बात समझ में आती है। तो अब आप कहेंगे कि सर इस क्वेश्चन में हमें बोल रहा है कि टोटल, टोटल अर्निंग जो है, टोटल एनुअल इनकम जो है वो थ्री हंड्रेड फिफ्टी एट हो रही है, यानी यही तो बेटा आपकी इनकम है ना, यही आपकी इनकम है, एक साल बाद आपको इतना इंटरेस्ट मिलेगा, ये आपका इनकम हो जाएगा। तो आप कहेंगे सर इन तीनों का सम हम लोग क्या रख दें, थ्री फिफ्टी एट रख दें, यानी कि हमारी जो सेकंड इक्वेशन बनेगी वो सिक्स एक्स अपॉन में हंड्रेड प्लस सेवन वाई अपॉन में हंड्रेड, दोबारा लिखते हैं सेवन वाई अपॉन में हंड्रेड प्लस एट जेड अपॉन में हंड्रेड जो है वो हमारे पास थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी एट है। इस इक्वेशन को आप लोग रीराइट कर सकते हो बेटा। रीराइट कैसे करो, हंड्रेड का एलसीएम लेकर दूसरी साइड लिख दोगे तो you will be getting six x plus seven y plus eight z बराबर three five eight thousand rupees हो जाएगा, है ना। हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो थ्री 35,800 हो जाएगा। So this is the second equation, this is the second equation. Now अब थर्ड स्टेटमेंट की तरफ चलते हैं। ये कह रहा है कि sir if the combined income from the first two investments, अच्छा जो कंबाइंड इनकम है फर्स्ट टू में से वो है सर सिक्स एक्स अपॉन में हंड्रेड है, अच्छा, और प्लस सेवन बाई अपॉन में हंड्रेड है, ये दोनों हमारे फर्स्ट टू इन्वेस्टमेंट से इनकम निकल कर आई है। ये क्या है सर, इज, इसका मतलब होता है बराबर सेवेंटी मोर देन, यानी सेवेंटी प्लस है ना, किससे सर, थर्ड वाले इनकम से। और थर्ड वाली इनकम कितनी है सर, थर्ड वाली इनकम है हमारे पास एट जेड अपॉन में हंड्रेड है। तो अगर आप इसे थोड़ा सा स्मार्टली इसे रीराइट करते हो तो आपके पास six x plus seven y तो रहेगा, ये इधर आ जाएगा तो ये माइनस के एट जेड हो जाएगा, इनका एलसीएम हंड्रेड आ जाएगा तो इधर जाके बेटा ये आपके पास सेवन थाउजेंड आ जाएगा। तो अब आपके पास सबसे पहली इक्वेशन कौन सी है, सबसे पहली इक्वेशन ये है, दूसरी इक्वेशन आपके पास ये है और तीसरी इक्वेशन आप लोगों के पास ये है। इन तीनों इक्वेशंस को आप लोगों को सॉल्व करना है और बताना है कि हमने पूरे इन्वेस्टमेंट फर्म के अंदर कितना कितना पैसा कौन कौन से इन्वेस्टमेंट प्लान्स में लगाया है। हैं जी, बढ़िया, एकदम बढ़िया, धांसू सवाल था सर, इसे तो फॉर्मेट करने में इतना टाइम लग गया, तो ऐ भी थोड़ी ना हलवा पूरी खाने वाले सवाल कराऊंगा मैं तुम्हें, हाँ, नहीं तो करो भाई ऐसे सवाल करो, ऐसे सवाल आते हैं पेपर में आते हैं, छह मार्कर क्वेश्चन है ये, है ना, छह मार्कर क्वेश्चन है, तो अच्छा सवाल है। तो हम लोग ये कहेंगे कि सर फॉर्मुलेशन में टाइम लगा, अब इसे सॉल्व करने में जितना टाइम ऑब्वियसली लगता है उतना लगाएंगे। तो चलिए इन इक्वेशंस को मैं रीराइट कर लेता हूं एक फ्रेश पेज के अंदर, सो दैट, uh, यहां पर आप लोग तैयार रहें। तो इक्वेशंस हमारे पास सबसे पहले क्या है, x plus y plus z बराबर फाइव थाउजेंड। क्या है, x plus y plus z बराबर फाइव थाउजेंड। अच्छा, फिर एक six x plus seven y plus eight z जो है वो हमारे पास कितना आ रहा है, वो आ रहा है three eight five double zero के बराबर आ रहा है। और एक है हमारे पास six x plus seven y minus eight z बराबर सेवन थाउजेंड के बराबर आ रहा है, जितना मुझे याद है, है ना। एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं, थ्री फाइव एट डबल जीरो, देखो गलती होते होते बच गए, क्या था थ्री एट फाइव थ्री, फिर से चेक करो भाई, three five eight double zero, three five eight double zero, है ना, ये हमारे पास वैल्यूज हैं। तो हम लोग जानते हैं सर इन तीनों इक्वेशंस का क्या करना है, इन तीनों इक्वेशंस का हम लोगों को ए बनाना है। ए हमारे पास कितना आ जाएगा, वन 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 आ जाएगा, सिक्स सेवन एट आ जाएगा, सिक्स सेवन और माइनस एट आ जाएगा। ये हमारे पास ए मैट्रिक्स होगा। बी मैट्रिक्स क्या बन जाएगा सर, बी मैट्रिक्स बन जाएगा फाइव थाउजेंड।
Thirty five thousand eight hundred rupees and seven thousand rupees. जी सर। और एक्स मैट्रिक्स एज यूजुअल हमारा पुराना दोस्त एक्स, वाई और जेड हो जाता है। जी सर, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहां से हम लोग क्या निकालेंगे सर, solution है कि नहीं वो पता करेंगे। उसको पता करने के लिए हम लोग determinant की बात करेंगे। सो determinant निकालते हैं भाई। determinant ए हमारे पास कितना हो जाएगा, determinant ए हो जाएगा सर सेवन एट जा minus fifty six, minus fifty six यानी माइनस के एक सौ बारह हो जाएगा। ठीक है जी। सिक्स एट जा minus forty eight, minus forty eight यानी माइनस माइनस प्लस के नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। ठीक है सर। सिक्स सेवन जा forty two, minus forty two zero हो जाएगा। यहां से चार और सोलह कितना आ गया दोस्त, यहां पर माइनस के सिक्सटीन आ गया, माइनस के सिक्सटीन आ गया जो कि नॉन जीरो है। इसका मतलब ए इनवर्स क्या होना है सर, एग्जिस्ट करेगा। ए इनवर्स अपना एग्जिस्ट करेगा क्योंकि determinant ए नॉन जीरो है। किसको बुलाया जाए, एडजॉइंट को बुलाया जाए। एडजॉइंट ए हाजिर हो, है एडजॉइंट ए बनाते हैं। एडजॉइंट ए निकालेंगे तो सिक्स सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स माइनस माइनस बेटा माइनस के वन हंड्रेड ट्वेल्व हो जाएगा। ठीक है सर। नेक्स्ट हम लोग करेंगे minus forty eight, minus forty eight minus के नाइन्टी सिक्स यानी प्लस के नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। ठीक है सर। फिर हमारे पास फोर्टी टू माइनस फोर्टी टू इधर जीरो आ जाएगा। आगे चलते हैं, minus eight minus seven minus fifteen यानी यहाँ पर फिफ्टीन आ जाएगा। ठीक है सर। नेक्स्ट एलिमेंट करते हैं, minus eight minus six minus fourteen आ जाएगा। So here it is minus के फोर्टीन। नेक्स्ट चलते हैं, सेवन माइनस सिक्स यानी कि वन आ जाएगा, तो ये नेगेटिव वन में दे देगा। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं यहाँ से कि एट माइनस सेवन वन आ जाएगा तो इधर वन रहेगा, और फिर उसके बाद एट माइनस सिक्स यहाँ टू रहेगा तो ये माइनस के टू बन जाएगा, और लास्ट सेवन माइनस सिक्स यहाँ पर वन आ जाएगा। So this is the adjoint A matrix जो कि आप लोगों ने ट्रांसपोज फॉर्म में डायरेक्टली लिख दिया। अब हम लोग किसको बुलाएंगे सर, अब हम लोग बुलाएंगे ए इनवर्स मैट्रिक्स को। जी सर, ए इनवर्स मैट्रिक्स हो जाएगा वन अपॉन में determinant ए। determinant ए कितना है सर, सिक्सटीन, वो भी माइनस का, तो माइनस वन अपॉन में minus sixteen multiply by adjoint matrix that is one hundred twelve, fifteen, one, ninety six, minus fourteen, minus के टू, जीरो, माइनस वन और वन हो जाएगा। जी सर, बढ़िया, एकदम बात समझ में आती है सर। ए इनवर्स भी मिल गया। आहा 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 आहा। चलो आगे चलते हैं दोस्त, आगे यहां से चलते हैं तो हम कहेंगे सर अब हमें एक्स मैट्रिक्स निकालना है। X matrix is equals to A inverse B के बराबर होता है। एक्स मैट्रिक्स हमारे पास है एक्स वाई जेड, जिसमें ए इनवर्स मैट्रिक्स है वन अपॉन में माइनस के सिक्सटीन, माइनस के sixteen multiply by minus one hundred twelve, fifteen and one, फिर नाइन्टी सिक्स माइनस के फोर्टीन माइनस के टू और जीरो माइनस वन और वन, ये हमें मिल रहा है, जिसका प्रोडक्ट हम लोग किसके साथ करेंगे सर, बी मैट्रिक्स के साथ, यानी फाइव थाउजेंड फिर three eight three five eight double zero, ठीक है, और सेवन थाउजेंड इनके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो भाई देखो ऐसा है, करने को तो मैं कर दूंगा, लेकिन मैं यहां पर खेलूंगा एक गूगली। वो गूगली क्या है? वो गूगली ये है कि आप लोगों को मिलेगा बेटा ये होमवर्क। मुझे अब आप लोग बताइए कि इसको सॉल्व करने पर x की वैल्यू, y की वैल्यू और z की वैल्यू हमारे पास क्या होगी। ये आप लोगों का हो जाता है होमवर्क। क्या हो जाता है दोस्त? होमवर्क। ठीक है भाई, तो थोड़ा ये मुझे लगता है कि बच्चे इंटरैक्टिव रहते हैं। अगर मैं क्लास में कुछ चीजें आप लोगों को होमवर्क दे देता हूं तो बच्चे थोड़ा सा सर ने होमवर्क दिया है, हमको करके बताना है, कमेंट सेक्शन भर के बताना है, तो ये वाली फीलिंग अपने अंदर हमेशा ये आग जलाए रखे बेटा। जब तक आपके दिल में यहां पर आग जल रही है ना, ठीक है, वो जुनून जल रहा होता है, तब तक बेटा आपको कोई नहीं रोक सकता। जिस दिन ये आग ठंडी पड़ जाती है ना, तो दुनिया वाले हंस रहे होते हैं कि आह यही था, यही था। तो बेटा वो आग को चाहे जैसे भी हो उसको फूंक देते रहना है। हर दिन ऐसा होना चाहिए जिस दिन आपको लगे कि आज मैंने कुछ सीखा है, आज मैंने एक कदम आगे बढ़ाया है। तो ये फीलिंग बेटा दुनिया में कोई एहसास नहीं करवा सकता। सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ आपको ये एहसास होगा कि आज मैंने कुछ ऐसा किया जिससे मैं अपने पिछले दिन से आगे बढ़ा। तो भाई इसी उम्मीद के साथ मैं ये कहूंगा कि आप लोग प्रैक्टिस करिए, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करिए। क्लास के क्वेश्चंस भी काफी अच्छे हैं, साथ साथ डीपीपी के क्वेश्चंस भी, यानी डीपीपी यानी जो प्रैक्टिस शीट है उसके क्वेश्चंस भी बहुत अच्छे हैं। तो मेरे ख्याल से यहां पर हमारा determinants का एक बेसिक आइडिया जो है, जिनमें तरह तरह के जो सवाल बनते हैं वो हम लोगों ने कर लिए हैं, हमें समझ में आ गया है। अब हम लोग मैट्रिक्स की तरफ जाएंगे जहां पर determinants का एप्लीकेशन भी होगा और मैट्रिक्स के कुछ फ्रेश कॉन्सेप्ट्स भी होंगे, वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। सो ये था अपना पूरा determinants. आई होप आप लोगों को मजाक मजाक में सारी चीजें पसंद आई, समझ में आई और क्वेश्चन सॉल्व भी हो रहे हैं। तो इसी मजाक मजाक के साथ मैं दोबारा आऊंगा और दोबारा आप लोगों को मैट्रिक्स का कॉन्सेप्ट बताऊंगा। So that was all guys, thank you very much. मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।